Hello students, welcome to the class. Plant Physiology unit हम पढ़ रहे थे, Photosynthesis डिस्कस कर रहे थे। प्रीवियस लेक्चर में हमने डिस्कस किया साइक्लिक और नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन कैसे होते हैं, अलग-अलग पाथवे से किस तरीके से एटीपी एनएडीपीएच का प्रोडक्शन होता है। अभी आज हम एक टॉपिक के बारे में पढ़ रहे हैं, that is Chemiosmotic Hypothesis. तो ये Chemiosmotic Hypothesis भी एटीपी के प्रोडक्शन के बारे में ही बता रहा है, एटीपी के सिंथेसिस के बारे में ही बता रहा है कि किस तरीके से एटीपी बनती है। तो ये Chemiosmotic, अ, जो हाइपोथेसिस है किसने दिया था? पी मिटकल नाम के एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने ये हाइपोथेसिस दिया था। उन्होंने क्या कहा था कि जो एटीपी का सिंथेसिस है वो क्लोरोप्लास्ट में होता है। क्लोरोप्लास्ट में क्या होता है कि जो थाइलाकॉइड की मेम्ब्रेन है उस थाइलाकॉइड की मेम्ब्रेन में एक प्रोटॉन ग्रेडियंट डेवलप हो जाता है। प्रोटॉन का ग्रेडियंट मतलब एक तरफ उस मेम्ब्रेन की एक तरफ जो है प्रोटॉन ज्यादा होंगे और बाहर दूसरी तरफ प्रोटॉन कम होंगे, तो उसको बोलते हैं प्रोटॉन का ग्रेडियंट डेवलप हो गया। मतलब मेम्ब्रेन के दोनों साइड में जो प्रोटॉन्स का कंटेंट होगा वो डिफरेंट होगा, एक तरफ ज्यादा एक तरफ कम। तो थाइलाकॉइड की मेम्ब्रेन में प्रोटॉन ग्रेडियंट डेवलप हो जाता है और जो थाइलाकॉइड की मेम्ब्रेन है उसके अंदर की साइड जब प्रोटॉन एक्यूमुलेट होने लगते हैं, ठीक है, तो जब ग्रेडियंट बनता है तो उसके, अ, बाद एटीपी का, उस वजह से, उस रीजन से एटीपी का सिंथेसिस होता है। डिटेल में अभी हम देखेंगे क्या होता है। उन्होंने ये कहा कि बहुत सारे प्रोसेस होते हैं, जब इलेक्ट्रॉन्स एक्टिवेट होते हैं और इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांसपोर्ट होता है और फिर जाके प्रोटॉन ग्रेडियंट डेवलप होता है, तो ये एक बार में काम नहीं होता, इसमें बहुत सारे प्रोसेस होते हैं। क्या होते हैं? सबसे पहले थाइलाकॉइड की ल्यूमेन में वाटर का फोटोलाइसिस होगा, यानी कि वाटर की स्प्लिटिंग होगी। जैसे ही वाटर की स्प्लिटिंग होगी तो उसमें से इलेक्ट्रॉन्स आएँगे, प्रोटॉन्स आएँगे, ऑक्सीजन आएगा। उन्होंने बोला जो प्रोटॉन्स आएँगे वो वहीं पे एक्यूमुलेट रहते हैं, जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो बाहर जाएँगे। जब इलेक्ट्रॉन्स बाहर जाएँगे तो बाहर से यानी कि स्ट्रोमा से एच आई एन का ट्रांसफर दोबारा से होगा अंदर ल्यूमेन की साइड, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, बाहर की तरफ इलेक्ट्रॉन्स जब गए तो वो एनएडीपी के पास पहुँचेंगे, एनएडीपीएच का प्रोडक्शन होगा, तो यानी कि एनएडीपीएच रिडक्टेज रिएक्शन बाहर होगी, यानी कि स्ट्रोमा, बाहर का मतलब स्ट्रोमा है, अंदर का मतलब थाइलाकॉइड के अंदर की बात हो रही है, ठीक है। डिटेल में और देखते हैं जो वाटर का फोटोलाइसिस है थाइलाकॉइड के ल्यूमेन में कैसे हो रहा है। इन्होंने कहा कि जो थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन है उसके अंदर की साइड में क्या होता है, वाटर मॉलिक्यूल स्प्लिट होता है। जब वाटर मॉलिक्यूल स्प्लिट होता है, हाइड्रोजन, इलेक्ट्रॉन, ऑक्सीजन आते हैं, तो जो हाइड्रोजन आयंस आते हैं यानी कि जो प्रोटॉन्स आते हैं वो वही थाइलाकॉइड के अंदर ही ल्यूमन में ही उसके जो खाली स्पेस है थाइलाकॉइड के अंदर वहाँ पर एक्यूमुलेट होना स्टार्ट कर देते हैं, इकट्ठा होना स्टार्ट कर देते हैं। सेकेंड प्रोसेस क्या होता है कि स्ट्रोमा से यानी कि बाहर से भी, अ, प्रोटॉन का ट्रांसफर होता है थाइलाकॉइड के अंदर यानी कि थाइलाकॉइड के ल्यूमेन में। क्यों होता है? क्योंकि जब इलेक्ट्रॉन्स पा-, पास करते हैं थ्रू फोटोसिस्टम तो उसके रस-, अ, रिप्लाई में मतलब उस बैक टू दैट हाइड्रोजन का ट्रांसफ़र होता है। जैसे कि वाटर की स्प्लिटिंग हुई थी, प्रोटॉन्स तो वहीं पर एक्यूमुलेट हो गए थे, बताया था अभी ऊपर वाले उसमें वाटर की स्प्लिटिंग हुई, प्रोटॉन्स अंदर ल्यूमन में एक्यूमुलेट हो गए। जो इलेक्ट्रॉन्स बचे वो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर के पास चले गए। अब जो प्राइमरी एक्सेप्टर ऑफ इलेक्ट्रॉन है वो कहाँ है? मेम्ब्रेन के बाहर है, यानी कि स्ट्रोमा में है। अब वो क्या करता है, इन इलेक्ट्रॉन्स को पहले तो एच आयन कैरियर के पास दे रहा है और फिर जब ये इसको दे रहा है तो उसके बाद एक प्रोटॉन वहाँ से रिमूव हो जा रहा है उस स्ट्रोमा से, और वो प्रोटॉन जो हो रहा है क्यों रिमूव हो रहा है, क्योंकि वहाँ पे इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर किया गया है, ठीक है। अब क्या होता है, जैसे ये इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन कैरियर के पास जाते हैं, ठीक है, जो कि मेम्ब्रेन की इनर साइड में है, तो ये प्रोटॉन जो स्ट्रोमा से रिमूव हुआ था वो भी साथ के साथ थाइलाकॉइड के ल्यूमन में रिलीज हो जाता है, ठीक है, बाय द इलेक्ट्रॉन कैरियर्स। जब इलेक्ट्रॉन बाहर आ रहा है तो फिर ये प्रोटॉन जो होता है स्ट्रोमा से अंदर ल्यूमन की तरफ आ जाता है, जिसकी वजह से क्या होता है, अब ल्यूमन में थाइलाकॉइड के जो ल्यूमन है उसमें प्रोटॉन्स का कंटेंट ज्यादा हो गया है। एनएडीपीएच रिडक्टेज रिएक्शन वो स्ट्रोमा में होती है। देखो एनएडीपी रिडक्टेज एंजाइम होता है जो कि स्ट्रोमा साइड जो होती है ना मेम्ब्रेन की, वहाँ पर होता है। मतलब जैसे ये एक मेम्ब्रेन है तो ये थाइलाकॉइड का ल्यूमेन हो गया, ठीक है, और बाहर की साइड जो है ये स्ट्रोमा हो गया, ठीक है। अब protons are necessary for reduction of NADP to NADPH plus H ion, और ये प्रोटॉन्स जो होते हैं ये स्ट्रोमा से रिमूव होते हैं, ठीक है। तो इसलिए हम कहेंगे कि क्लोरोप्लास्ट में क्या होता है कि जो प्रोटॉन्स हैं वो स्ट्रोमा के अंदर कम हो गए, क्योंकि सारे के सारे तो प्रोटॉन्स कहाँ एक्यूमुलेट हो गए, उस थाइलाकॉइड के मेम्ब्रेन के अंदर एक्यूमुलेट हो गए। जैसे ही वहाँ पे प्रोटॉन्स ज्यादा हो जाएँगे तो पीएच कम हो जाएगा, जिसकी वजह से क्या होगा, एक प्रोटॉन का ग्रेडियंट डेवलप हो जाएगा थाइलाकॉइड की मेम्ब्रेन में। अब ये ग्रेडियंट इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि जैसे ही ये प्रोटॉन्स मूव करेंगे मेम्ब्रेन के अक्रॉस, ये ग्रेडियंट टूटेगा, तो ये ग्रेडियंट टूटेगा तो एनर्जी रिलीज होगी। और ये प्रोटॉन्स कैसे पास होंगे मेम्ब्रेन के अक्रॉस, इसके लिए एक एंजाइम चाहिए, एटीपेज एंजाइम। ये एटीपेज एंजाइम होता है जो कि ट्रांस मेम्ब्रेन चैनल की तरह काम करता है। इसका एक पार्ट, इसका एक पार्ट एफ जीरो होता है, एक एफ वन होता है। तो इसका एक पार्ट एफ जीरो जो है ट्रांस मेम्ब्रेन, यहाँ पे आपको ज्यादा समझ में आएगा। एटीपेज एंजाइम जो कि मेम्ब्रेन में प्रेजेंट होता है उसके दो पार्ट्स होते हैं, एक होता है एफ जीरो जो कि F naught, sorry F naught बोल लीजिए या एफ ओ बोल लीजिए। तो ये क्या होता है, ये मेम्ब्रेन के अंदर एम्बेडेड होता है थाइलाकॉइड की, ठीक है, और ट्रांस मेम्ब्रेन चैनल की तरह काम करता है जो कि प्रोटॉन्स के Diffusion को फैसिलिटेट कराता है, प्रोटॉन्स के Diffusion को फैसिलिटेट कराता है। जो ये एटीपेज एंजाइम का दूसरा पोर्शन है जिसको हम एफ वन कहते हैं, वो बाहर की तरफ, यानी कि वो मेम्ब्रेन में नहीं होता, वो आउटर सरफेस में होता है, थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन की आउटर सरफेस में होता है और स्ट्रोमा को फेस कर रहा होता है, ठीक है। जैसे ही ये ग्रेडियंट ब्रेक होता है जैसे ही प्रोटॉन्स पास करते हैं एफ जीरो के थ्रू और ये ग्रेडियंट ब्रेक होता है तो इतनी एनर्जी आती है कि कुछ जो एफ वन पार्ट है, जो बाहर की तरफ पार्ट है एफ वन, उसमें कन्फर्मेशनल चेंजेस आते हैं, जिसकी वजह से फिर बहुत सारे एटीपी मॉलिक्यूल्स का सिंथेसिस होता है। ठीक है, सो ये देखो, ये ल्यूमेन था थाइलाकॉइड का, बाहर की तरफ क्या था, स्ट्रोमा था। मेम्ब्रेन में फोटोसिस्टम वन और टू प्रेजेंट थे। बाहर की तरफ एनएडीपी रिडक्ट रिएक्शन हो रही थी, एनएडीपी रिडक्टेज रिएक्शन हो रही थी, जिससे कि एनएडीपी से एनएडीपीएच का फॉर्मेशन हो रहा था। जब ल्यूमन के अंदर बहुत सारे प्रोटॉन्स एक्यूमुलेट हो जाते हैं, फिर क्या होता है, प्रोटॉन ग्रेडियंट बन जाता है। यहाँ प्रोटॉन्स बाहर स्ट्रोमा में कम थे, अंदर ल्यूमन में ज़्यादा थे। फिर ये प्रोटॉन्स क्या करते हैं, एटीपी सिंथेज एंजाइम की हेल्प से बाहर आते हैं। ये F zero F O part है या एफ नॉट बोल लीजिए, इसके जो ट्रांसमेम्ब्रेन पार्ट है वहाँ पे होता है और एफ वन जो होता है वो मेम्ब्रेन के बाहर होता है। ये प्रोटॉन्स जैसे ही इसको क्रॉस करके यहाँ आते हैं, एफ वन के अंदर कुछ कन्फर्मेशनल चेंजेस आते हैं, जिसकी वजह से फिर एडीपी से एटीपी का फॉर्मेशन हो जाता है। होप कि आप लोगों को फिगर से और ज़्यादा क्लियर हो गया होगा कि, अ, एक्चुअल में कॉन्सेप्ट क्या है। बाकी तो थोड़ा देखो डिटेल में समझने वाले कॉन्सेप्ट हैं। Plant Physiology हमेशा से कोई ऐसे बहुत ज़्यादा ईजी सब्जेक्ट नहीं रहा है और notes आपके लिए ये इनफ है एग्जाम के लिए। आप इसको बार-बार रीड करेंगे तो आपको समझ में भी ज़्यादा आएगा। Hope the lecture was helpful for you. Stay tuned with classes, Concepts and Notes, Academy by Ayushi. Thank you.